Hey hello everyone, welcome back to my channel. So आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी Abaya का ये खूबसूरत सा डिज़ाइन जो बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल लगा है बनने के बाद। सो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं साइड से हम मैंने इसमें चाक भी दिए हैं, बहुत ही ब्यूटीफुल ये लगा है मेरा Abaya। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा एंड आप इस Abaya का लुक बता सकते हैं कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। तो यहाँ पे मैंने जो फैब्रिक लिया है वो मैंने Abaya का लिया है। तो इसका जो अरज़ होता है वो बहुत बड़ा होता है। तो यहाँ पे मैंने ये डबल फोल्ड पे रखा हुआ है, इधर की साइड मेरी बंद साइड है। जो Abaya का फैब्रिक होता है वो हमें ज़्यादा लेना पड़ता है थोड़ा सा। तो मैंने यहाँ पे टोटल जो फैब्रिक लिया है वो तीन मीटर लिया है एंड इसका जो अरज़ है वो सिक्सटी इंच का है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितना चौड़ा अरज़ है इसका। उसके बाद आपको इसे फोर फोल्ड में कर लेना है। तो मैंने यहाँ पे इसे फोर फोल्ड में करके पिन अप कर लिया था। उसके बाद मैंने यहाँ पे फिफ्टी थ्री इंच पे लेंथ को मार्क करा है अपनी। आपकी जितनी भी लेंथ हो आप उस पर मार्क कर लें। उसके बाद वन साइड की तरफ से मैं नेक के मार्किंग करूँगी। तो तीन इंच की चौड़ाई ली है नेक की एंड छः इंच की मैंने फ्रंट की नेक की लंबाई ली है। उसके बाद आपको इसके एक बॉक्स बना देना है कुछ इस तरीके से। बॉक्स बनाने के बाद मैं इसमें एक राउंड शेप दूंगी। तो ये हमारा फ्रंट का नेक हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने एक इंच की इस तरीके से गहराई लेके एक राउंड शेप दे दिया है। उसके बाद हमने यहाँ पे दो इंच की लंबाई ली है बैक नेक की, उसमें भी मैं इस तरीके से राउंड शेप दे दूँगी। तो यहाँ पे हमारे नेक की मार्किंग हो चुकी है। तो सबसे पहले आपको नेक की मार्किंग करनी है लेंथ के बाद। उसके बाद हमने यहाँ पे सेवन इंचेस का तीरा होता है हमारा, उसमें एक इंच प्लस कर दें तो हमारा ये आठ इंच का हो जाएगा। उसके बाद यहाँ से आपको इस तरीके से मेजर कर लेना है कि आपकी जो स्लीव्स है वो कितनी होगी। तो यहाँ पे मेरी उन्नीस इंच की हो रही थी, लेकिन मुझे यहाँ पे बाईस इंच की स्लीव्स चाहिए थी। तो मैं आगे की साइड इसमें पफ लगाऊंगी। तो यहाँ से मैंने तीन इंच पे इस तरीके से मार्क किया है एंड उसके बाद एक तिरछी लाइन को ड्रॉ कर दूँगी। तो यहाँ पे आपको समझ में आ गया होगा कि हमने जो तीरे का मार्क किया था वो सिर्फ अपनी स्लीव्स की लेंथ लेने के लिए किया था कि हमारी लेंथ कितनी हो जाएगी। तो यहाँ पे आपको इस तरीके से स्लीव्स की मोरी का मार्क करना है। तो मैंने यहाँ पे सेवन इंचेस पे मार्क किया है। उसके बाद मैं यहाँ पे एक स्ट्रेट लाइन को ड्रॉ करूँगी सेवन इंचेस पे इस तरीके से। तो यहाँ पे हमने मार्किंग कर लिया है एंड इस तरीके से ये मार्किंग हो गई है हमारी। उसके बाद हम नीचे से अपना घेरा लेंगे जो मैं पच्चीस इंच पे मार्क करूँगी। उसके बाद आपको इसकी एक इस तरीके से कुछ शेप देनी है। तो यहाँ से आपको एक राउंड शेप देनी है कुछ इस तरीके से। तो राउंड शेप देने के बाद आपको नीचे की साइड से इस तरीके से मिला देना है। सो ये हमारी Abaya की मार्किंग होगी गाइस। इसी तरीके से आपको लगाना होगा एंड नीचे की साइड से जो कोना है हमारा वहाँ से मैं एक राउंड शेप दूंगी थोड़ा और ज़्यादा ब्यूटीफुल बनाने के लिए अपने Abaya को। तो यहाँ से अक्सर आप लोग स्ट्रेट ही देखा होगा आपने, बट मैंने यहाँ पे थोड़ा सा अलग सा Abaya बनाया है अपना। तो यहाँ पे मैंने इसे राउंड शेप में दिया है। तो सबसे पहले मैं इसे बैक नेक से कट कर लूँगी। उसके बाद एक साइड सी जो हमारी साइड है उसे भी कट कर लेंगे, जो हमारा शोल्डर होगा ये। उसके बाद हम साइड की cutting कर लेंगे। तो हमारी जो cutting है वो कंप्लीट हो गई है। Abaya की मार्किंग बहुत ही ईजी है, सिर्फ आपको Abaya का फैब्रिक लेना होगा क्योंकि Abaya का जो फैब्रिक होता है उसका अरज़ काफ़ी बड़ा होता है। तो यहाँ पे हमारा Abaya जो है वो cutting हो चुका है गाइस, देख सकते हैं।
तो Abaya हमारा cutting हो चुका है। उसके बाद आपको सब पेन्स को निकाल लेना है एंड उसके बाद इसके अंदर से एक पीस को भी निकाल लेना है एंड बाद में आपको एक पीस रख के अपना फ्रंट नेक को कट कर लेना है। उसके बाद मैं शोल्डर को ज्वाइन करूँगी सबसे पहले। तो आपको बैक एंड फ्रंट नेक को ले लेना है इस तरीके से। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरीके से रखना है एंड जो हमारा शोल्डर था नीचे स्लीव्स तक का, उसे आपको ज्वाइन कर लेना है दोनों तरफ से। तो दोनों शोल्डर जॉइंट होने के बाद मैंने यहाँ पे ये ओरेप पट्टी ली है खिंचने वाली। इसी तरीके की आपको ओरेप पट्टी ले लेनी है एंड अपने नेक को बना लेना है। तो मैं इसे फोल्ड करके इस तरीके से अपने नेक पे रखूँगी एंड इसे पूरे राउंड शेप में अपने नेक को बना लेंगे। सो इस तरीके से फोल्ड करना है आपको एंड इसे स्टिच कर लेना है पूरे राउंड नेक में। सो गाइज यहाँ पे हमारा जो नेक है वो बन चुका है। उसके बाद हम अपनी स्लीव्स की तरफ आएंगे। तो हमारी जो स्लीव्स थी वो लेंथ में तीन इंच कम थी, तो मैं तीन इंच का नीचे की साइड बॉर्डर लगाऊंगी। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे एक पट्टी ले लेनी है। तो यहाँ पे पट्टी लेने के बाद हमने जो इसकी चौड़ाई ली है वो छः इंच के करीब ली है एंड जो इसकी जो लंबाई है वो हमने अपनी मोरी के अकॉर्डिंग ली है चौदह इंच। तो उसके बाद आपको इसको अपनी मोरी के ऊपर इस तरीके से रखना है एंड इसे स्टिच कर लेना है। ध्यान रहे रॉन्ग साइड की तरफ आपकी पट्टी होनी चाहिए एंड राइट साइड पे आपको स्टिच करना है। तो यहाँ पे हमने stitching कर लिया है। stitching करने के बाद आपको इस पट्टी को ऊपर की साइड पलटना है इस तरीके से। सो यहाँ पे क्वार्टर इंच कपड़े को फोल्ड करके सारी सिलाई को अंदर की साइड आपको कर लेना है एंड जिस तरीके से हम कफ बनाते हैं इस तरीके से आपको इसके अंदर स्टिच कर लेना है। बहुत ही इजी मेथड है एंड बहुत ही ब्यूटीफुल लगता है ये वाला जो स्लीव्स का डिज़ाइन है एंड बहुत ब्यूटीफुल सा ये जो Abaya है वो बनके तैयार हुआ है। बना के ज़रूर देखिएगा, बहुत ही ईजी वे में मैंने आपको बताने की कोशिश करी है। stitching के जो प्राइस हैं इसके, अ, मार्केट में वो बहुत ज़्यादा हाई होते हैं Abaya के, बट आप इसे घर पे भी स्टिच कर सकते हैं। मैंने आपके लिए एक बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल वीडियो लेकर आ गई हूँ। सो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने दोनों कफ को लगा दिया है। उसके बाद ये ओपन होने के बाद कुछ इस तरीके से लगेगा, इतना चौड़ा, तो इसलिए घबराइएगा नहीं क्योंकि हम इसे पहन के जब वेयर करेंगे बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल लगेगा। उसके बाद हम इस पर stitching करेंगे। stitching करने के लिए मैंने यहाँ पे पंद्रह इंच पे मार्क किया है इस तरीके से, तो मैं यहाँ पे इसे स्टिच कर लूँगी पंद्रह इंच तक इस तरीके से यहाँ पर। उसके बाद आपको यहाँ पे इस तरीके से जैसे हम चाक फोल्ड करते हैं इस तरीके से आपको पूरा फोल्ड कर लेना है। दूसरी तरफ पे भी मैं इसी तरीके से मार्किंग करूँगी पंद्रह इंच पे एंड वहाँ तक मैं इसे stitching करूँगी। उसके बाद एक चाक को फोल्ड कर दूँगी। तो पूरा जो बैक एंड फ्रंट है आपका, दोनों को आपको डबल फोल्ड कर लेना है चाक को इस तरीके से। गाइस देख सकते हैं, तो दोनों को आपको इसी तरीके से फोल्ड करना होगा।
सो गाइज़ यहाँ पे हमारा जो अबाया है वो कंप्लीट हो चुका है stitching होकर। तो गाइज़ देख सकते हैं कितना ब्यूटीफुल सा इसका लुक आ रहा है, बिल्कुल जैसे मार्केट में हमें अबाया मिलते हैं इस तरीके का मैंने आपको stitching करना बताया है एंड बहुत ही ब्यूटीफुल लगता है ये वेयर करने के बाद। I hope आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ like share comment ज़रूर करिएगा। Thank you for watching, bye bye, see next video, अल्लाह हाफिज़।